फिल्म कश्मीर फाइल्स को लेकर AIMIM अध्धेक्ट सद्दीन ओवैसी ने भी बीजेपी पर सवाल उठाए हैं ओवैसी ने पूछा है कि बीजेपी को फिल्म देखकर कश्मीरी पंडितों की याद क्यों आई देखिए A.B.P. News के खाश शो इंडिया चाहता में संपादक सुम्त अवस्ती से ओवैसी की ये खास बात चीद मेरे साथ मौजूद है AIMIM के चीफ सांसद है हमारे साथ लोकस्वा के असद उद्दीन ओवैसी साब साथ बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद बात करने के असद भाई मैं शुरुआत करना चाहूंगा आपकी अजाज़त से कश्मीर फाइल्स को लेकर जो कॉंट्रोवर्सी देश में छिड़ी हुई है आपको लगता है कि इसके लिए कश्मीर से जो माइग्रेशन हुआ अस्सी और नब्बे के दश्रक में उसके लिए सिर्फ और सिर्फ हिंदूों के साथ प्रतारना हुई जो कहा साथ साल से मोडी सरकार है वो क्यों नहीं एक इंडिपेंडन कमिशन मना देती जो इन तमाम चीजों का नोट ले और अपने रेकमेंटिशन दे और मोडी सरकार ये भी बता दे कि उन्होंने कितने कश्मीरी पंडिट को जहां कहीं भी वो उनको हैं अभी देश में उनको वापिस लेकर कितनों को लेकर गए तीसरी बात यह है कि जब आप एक समधाय की आप बात कर रहें सवाल में तो मेरा मानना यह है कि डोड़ा बदरवार पूंच में भी फंदरा सो नौन पंडिट कश्मीरी हिंदू मारे गए थे तो उनके लिए कौन रोएगा उनके इनसाफ की बात कौन करेगा और चौती बात यह है कि मोड़ी सरकार यह बता दे कि कितने कश्मीरी पंडिट का माइग्रेशन हुआ कोई कहता है पांच लाग कोई कहता है छे लाग भाया बता दीजे ना और यह उसमें और बात क्या यह कि जो हमारे कश्मीर में जो हमारा भारत का तूट हिस्सा है जो बॉर्डर लगता है ऑक्यूपाइट कश्मीर का कितने गाउं उस वक्त खाली हुए तो आप इंडिपेंडन कमिशन बना दीजिए यह तमाम चीजे साम में आ जाएंगी और अगर कश्मीरी पंडिटों को वह से उनको यखिनन तकलीफ हुई हमारा मेरा मानना यह कि सिनगर में आर्टी अप्लिकेशन कहता है कि एटी नाइन का खतल हुआ और आदूसरा पूरे जमौन कश्मीर को उस वक्त के स्टेट में दो सो नौ दो सो नौ की हत्या कश्मीरी पंडिट की हुई तो आप इसको नहीं हो जाए पर अभी तक तो इस सेंसिटिव मुद्दे पर देश में चर्चा ही नहीं होती थी आज कम से कम एक फिल्म के बहाने ही सही चर्चा तो हो रही है पांच लाक माइगरेट किये हो इससे क्या फरक पड़ रहा है फरक तो यह है कि घाटी से अर्प संक्या कश्मी इंग्रेशन हुआ उससे पहले क्या हूँ हम जानना चाते है ना मैं भी जानना चाता हूँ आप भी जानना चाते हैं देश भी जानना चाता है वो तो उस वक्की सरकार का एक एड्मिस्रेटिव फेलियर था मैं मानता हूँ इस बात को तो उनको आपने लिजा कर आर्मी के क साफ याद आता है क्या तकलीफ याद आती है पी रहती है